Hello and very warm welcome to our channel on Success with Aarambh. Today we are going to discuss about how to prepare current affairs. Current affairs को किस तरह से प्रिपेयर करना है, क्योंकि करंट अफेयर्स जो होते हैं कोई सा भी एग्जाम हो उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं और एक बहुत ही ज़्यादा डायनामिक और वाइड पोर्शन है। सो स्टूडेंट्स के माइंड में क्वेश्चन आता है कि करंट अफेयर्स को प्रिपेयर कैसे करना चाहिए। सो, इस सेशन में हम इसी बारे में बात करेंगे कि कैसे करंट अफेयर्स को प्रिपेयर करना है। देखो, करंट अफेयर्स को प्रिपेयर करने से पहले आपको क्या करना है कि आपका जो सिलेबस है, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसका जो सिलेबस है उसको आपको एटलीस्ट थ्री टाइम्स पढ़ना है। इससे क्या होगा, जब आप न्यूज़पेपर उठाएँगे, क्योंकि न्यूज़पेपर में बहुत सारी न्यूज़ेज होती हैं, सो समझ नहीं आता है कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है कौन सी नहीं है। सो जब आपने सिलेबस पढ़ लिया है और न्यूज़पेपर को अब आप रीड करने बैठे हैं तो आपको कोई भी जो इम्पॉर्टेंट न्यूज़ दिखेगी, जैसे इन्वायरमेंट से रिलेटेड कोई न्यूज़ हो गई, तो आपको समझ आएगा कि ये वाला जो टॉपिक है ये मेरे सिलेबस में मेंशन है, सो ये जो न्यूज़ है मेरे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है और या फिर इम्पॉर्टेंट नहीं है। सो इस तरह से आपको आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा कि कौन सी न्यूज़ जो इम्पॉर्टेंट है और कौन सी न्यूज़ इम्पॉर्टेंट नहीं है। सेकेंड थिंग आपको क्या करनी है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो है वो आपको बताएँगे कि इस न्यूज़ को पढ़ना कैसे है, कि इस न्यूज़ में से कौन सी चीज़ जो है इम्पॉर्टेंट है और किस तरह से एग्जामिनर जो है इनमें से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो ये दोनों इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, एक तो सिलेबस, दूसरा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, आप करंट अफेयर्स को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। अब बारी आती है कि रिसोर्सेज, क्या हमें सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, कोई मैगजीन रेफर करनी चाहिए या फिर कोई भी मंथली कंपाइलेशन ले लेना चाहिए। तो देखो, अगर आपको नोट्स बनाना अच्छा लगता है और आप न्यूज़पेपर को डेडिकेशन के साथ पढ़ते हैं डेली और आप उससे नोट्स बना सकते हैं, सो आप अपने नोट्स पे कम्प्लीटली रिलायबल हो सकते हैं और किसी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आपको लगता है कि आप नोट्स नहीं बना सकते और आपको लग रहा है कि जो आप पढ़ रहे हैं वो सफिशिएंट शायद नहीं हो सकता है, सो इसके लिए आपको क्या करना है, मंथली जो कोई भी मैगजीन ले लीजिए, उस मैगजीन को आप रेफर करिए और एक ही मैगजीन पे रिलायबल रहिएगा। पहले ही सोच लीजिएगा कि आपको कौन सी मैगजीन लेनी है। इस, इससे क्या होगा कि जो, क्योंकि स्टूडेंट्स क्या करते हैं बहुत जल्दी जल्दी चेंज करते रहते हैं, तो एक कंफ्यूजन माइंड में क्रिएट हो जाती है।
जो भी रिसोर्स ले रहे हो उस पर कम्प्लीटली रिलायबल आपको होना है, ठीक है। इस तरह से आपको अपने देखना है कि आपको हैंड रिटन नोट्स सुटेबल होते हैं या फिर मैगजीन, क्योंकि आपको अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस खुद ही आइडेंटिफाई करनी होगी। क्योंकि दुनिया को जानने से पहले खुद को जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आपको अपने आप पे भी काम करना होगा कि आपको ये पता चले कि आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है। इसके बाद आता है कि हाउ टू रिवाइज इट, क्योंकि करंट अफेयर्स जो होते हैं पूरे के पूरे ईयर के हमें करने होते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा डॉन्टिंग टास्क होता है, बट नथिंग इज इम्पॉसिबल। इसको रिविजन करने का तरीका देखो, ये हो सकता है कि आपने कोई आज के करंट अफेयर्स पढ़े हैं, सो आप क्या कर सकते हो, नेक्स्ट डे में इसको सेपरेट टाइम दे दीजिए, वन आवर दे दीजिए इसको रिवाइज करने के लिए, ठीक है। और इसके बाद आप क्या करो, अगली जो पर्टिकुलर डे के जो करंट अफेयर्स है उसको कर लो। दूसरा तरीका ये है कि आप क्या कर सकते हो कि वीकेंड्स में आप करंट अफेयर्स को रिवाइज करें। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने मंडे टू फ्राइडे या फिर सैटरडे के करंट अफेयर्स आपने कवर कर लिए हैं और संडे को आप टाइम दे रहे हैं उनको रिवीजन का, पूरे के पूरे करंट अफेयर्स का। अगर आप करंट अफेयर्स की रिवीजन दो दिन में करते हैं तो सैटरडे और संडे रिवीजन का रखिए। अगर आप सिर्फ एक ही दिन में कर सकते हैं तो संडे को अपना रिवीजन डे रखिए। सो, इस तरह से आपको रिवाइज करना है और रिवीजन को पूरा की पूरा टाइम देना है। जितना टाइम आपने अपने करंट अफेयर्स को पढ़ने में लगाया है सेम उतना ही टाइम आपको रिवीजन को देना होगा। रिवीजन को बिल्कुल भी नेग्लेक्ट नहीं करना है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है रिवीजन करना। इन सब के बाद आपको कोई भी एमसीक्यूज मिल जाए करंट अफेयर बेस्ड, उसको भी लगा लीजिए। इससे क्या होगा, आपको समझ आएगा कि आपके करंट अफेयर्स की प्रिपरेशन कैसे चल रही है। सो, ये था कंप्लीट एनालिसिस कि आपको किस तरह से करंट अफेयर्स पढ़ना है, किस तरह से नहीं करना है। So with this, this is complete analysis of this lecture. If you like it, hit the like button, share this video to the fellow aspirant, and thanks for watching this video.